Scrub करने का मेन मकसद होता है हमारी स्किन को एक्सफोलिएट करना। एक्सफोलिएशन बेसिकली एक प्रोसेस होता है जिससे हमारे डेड स्किन सेल्स रिमूव हो जाते हैं। जैसे हमारे स्किन पे डस्ट और पॉल्यूशन जम जाता है, एक लेयर सी बन जाती है हमारे स्किन पे, जिसको रिमूव करने के लिए हम करते हैं scrub. बहुत ही ज़्यादा ज़िद्दी और गंदी वाली लेयर बन जाती है जिसको हम कहते हैं डेड स्किन, और ऐसे में scrub इस तरह की चीज़ों को रिमूव करने का काम करता है। इसके अलावा स्किन की और भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि everyuth natural walnut scrub को और भी नए तरीके से कैसे यूज़ कर सकते हैं। और आज की वीडियो में स्क्रबिंग करने के लिए मैं यूज़ करने वाली हूँ सबका favourite Everyuth natural exfoliating walnut scrub. सबसे पहले इसका एक छोटा सा रिव्यू देख लेते हैं, इसके बाद जान लेते हैं कि इसको मैं नए तरीके से कैसे यूज़ करने वाली हूँ। और आप आज की वीडियो में ये तरीका पहली बार देख रहे हो, इससे पहले ऐसा वीडियो किसी ने आपके साथ शेयर नहीं किया है। आ, मैंने स्किन की सारी प्रॉब्लम्स को ध्यान में रखते हुए आ, ये ये ट्रिक आजमाई है अपने फेस पे और मुझे इसके बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिल रहे हैं। इसीलिए सोचा कि अपने ऑडियंस के साथ भी इसको शेयर करूं ताकि आप भी इस वीडियो का बहुत ही सारा फ़ायदा उठा सकें। चलिए आइए देखते हैं इस everyuth natural walnut scrub का एक छोटा सा रिव्यू। इसके बाद मैं आपको स्क्रबिंग करना सिखाऊंगी। गाइज ये है एवरयूथ का natural paraben free exfoliating walnut scrub, जो हमारी स्किन के black heads और डेड स्किन सेल्स को रिमूव करने का काम करता है। ये एटी रुपीज़ का ट्यूब है, लेकिन आपको किसी भी छोटी लोकल शॉप पे दस से पंद्रह रुपये में इसका सैशे भी मिल जाएगा। अगर आप everyuth scrub को पहली बार देख रहे हो तो इसका टेक्सचर कुछ ऐसा होता है और इसके अंदर छोटे छोटे से पार्टिकल्स या फिर ग्रैन्यूल्स भी बोल सकते हैं, थोड़े से हार्ड होते हैं, इसीलिए इसको बार बार यूज़ करने से मना करती हूँ। क्योंकि ये scrub क्रीम बेस होता है इसीलिए आप इसको डेली यूज़ नहीं कर सकते और इसके पार्टिकल्स भी हार्ड होते हैं स्किन के लिए, इसीलिए आप इसको वीक में एक बार भी यूज़ नहीं कर सकते। उम्मीद करती हूँ कि आपको इस प्रोडक्ट के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी मिल चुकी होगी। इससे अपने फेस की और भी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए कैसे यूज़ करना चाहिए मैं आपको दिखाऊंगी। जैसे जैसे मैं इस scrub को यूज़ कर रही हूँ आपको भी वैसे ही यूज़ करना है। कैसे, आइए देखते हैं। सबसे पहले एक कटोरी में थोड़ा सा रोज़ वाटर ले लीजिए। दो चम्मच जितना मैंने रोज़ वाटर इसमें डाला है। आपके पास जो भी रोज़ वाटर हो वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। इस रोज़ वाटर में आपको एवरयूथ का वॉलनट scrub ऐड करना है। मेरे फेस के लिए जितना scrub लगेगा मैंने उतना scrub ले लिया है। अब आपको वो इंग्रेडिएंट लेना है जिसकी मदद से हम स्क्रबिंग के अलावा हमारी स्किन की और भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं, जैसे कि acne, open pores, tan, excess oil, black and white heads, hyper pigmentation, glowing skin and dark spots को रिमूव करने में हेल्प करेगा। और इन सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए एक छोटा सा टमाटर हमारी हेल्प कर सकता है। सिर्फ टमाटर का जूस ही नहीं, आपको टमाटर का पल्प भी लेना पड़ेगा इन सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए। चाहे तो टमाटर को ग्राइंड भी कर सकते हैं या फिर इस तरीके से आप घिस के इसको क्रश भी कर सकते हैं।
देखिए इस तरीके से आपको पल्प लेना होगा जूस के साथ साथ, तभी आपको इसके बेहतर रिजल्ट मिल सकते हैं। दो चम्मच जितना ही आपको टमाटर का पल्प इसके अंदर डाल देना है। सभी को अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये इसको मिक्स करते ही अपने फेस पे अप्लाई करना शुरू कर ले। ये आपके फेस पे बहुत ही ज़्यादा अच्छे से काम कर, करेगा। सिर्फ और सिर्फ स्क्रबिंग ही नहीं, ये आपके फेस पे क्लीनअप की तरह भी वर्क करता है। ब्लैक एंड वाइट हेड्स को दोबारा से आने से ये रोकता है। जब भी आप घर पे scrub करो टमाटर का पल्प ज़रूर इसमें ऐड कर लेना। आपके वाइट हेड्स और ब्लैक हेड्स धीरे धीरे करके कम होने लगेंगे। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। अगर आपको मेरा ये बताया हुआ तरीका अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को अभी के अभी लाइक ज़रूर कर देना। बहुत स्मूथ scrub है ये एक तरीके से। खुद ट्राई करके एक बार इसका एक्सपीरियंस करो, आपको खुद पता चलेगा। यूट्यूब पे आपको इस तरीके की रेमेडी देखने को नहीं मिलेगी। ये पहली बार मैं अपने चैनल पे इस तरह का scrub के साथ यूज़ करने वाला तरीका आपके साथ शेयर कर रही हूँ। हो सकता है अभी इस वीडियो के बाद आपको इस तरह के वीडियोस देखने को मिले, क्योंकि ये एक बहुत अच्छी चीज़ है तो फेस के लिए बहुत काम करती है, बहुत फ़ायदेमंद है। तो ज़रूरी है हर किसी को ऐसा वीडियो बना के आप तक पहुंचाना, बहुत अच्छी बात है। लेकिन आप पहली बार देख रहे हो ऐसी रेमेडी, मेरे हिसाब से मैंने तो नहीं देखा कहीं पर भी, मैंने ना ही देखा और ना ही सुना है कि everyuth scrub में टमाटर का पल्प ऐड करके scrub करने से इतने अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। मैंने ना ही कहीं देखा और ना ही सुना है। अगर आपने फिर भी देखा हो तो मुझे कमेंट करके बता देना। मैंने ख़ुद पे एक्सपीरियंस करके देखा, खुद पे ट्राई करके देखा दो से तीन बार। नेचुरल हाईलाइटिंग वाली शाइन आ रही है मेरे फेस पे और मेरी स्किन भी हेल्दी एंड ग्लो हो रही है। इसीलिए मैंने कहा कि चलो अब टाइम आ गया इस रेमेडी को आपके साथ शेयर करने का। इसके बाद आपको बहुत सारे वीडियोस में ऐसी रेमेडीज़ देखने को मिलेंगी। अच्छी बात है, अच्छी चीज़ें आप तक पहुंचाना मेरा ही नहीं, हम सारे यूट्यूबर्स का काम होता है। मैं भी कभी अच्छा अच्छा कुछ देख लेती हूँ, काम का मुझे कुछ मिल जाता है, अच्छा फ़ायदा मुझे मिलता है, तो मैं भी आपके साथ बहुत सारे वीडियोस ऐसे ही शेयर करती हूँ जो मुझ पे इस्तेमाल करने के बाद अच्छे से वर्क करते हैं। सर्कुलर मोशन में हल्के हल्के हाथों से आपको मसाज करते जाना है। आप इसको पाँच से दस मिनट तक मसाज कर सकते हो। आप एक बार ट्राई करके तो देखो, इतना सब कुछ तो ट्राई करते ही रहते हो, है ना, तो इसको भी एक बार ज़रूर ट्राई करके देखो।
आपको इसको यूज़ करते टाइम पे ज़रूरत नहीं है अपने हाथों को गीला करने की। इसकी मदद से आपके हाथ खुद ब खुद बहुत ही स्मूथली स्लाइड होने लग जाते हैं। स्क्रबिंग को लेकर अपने जितने भी वीडियोस मैंने अपने चैनल पे आपके साथ शेयर किए हुए हैं उनमें से सबसे बेस्ट वीडियो यही है। आप इसी को ज़्यादा से ज़्यादा फॉलो करो। आपने मेरे स्क्रबिंग के वीडियोस को बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया है, इसीलिए मैंने कहा कि स्क्रबिंग अगर आपके लिए इतनी ज़्यादा ज़रूरी है, आपको बार बार स्क्रबिंग के वीडियोस देखना पड़ता है, इसीलिए मैं आपके लिए कुछ ना कुछ नया लेके आने की कोशिश कर रही हूँ। और आगे वीडियोस में भी मैं आपके साथ इसी तरीके के बहुत ही अलग अलग टाइप के बहुत ही अच्छे अच्छे रिजल्ट देने वाले वीडियोस एक के बाद एक शेयर करने वाली हूँ। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, अभी के अभी सब्सक्राइब कर लो वरना आप भूल जाओगे। स्टेप्स तो मैंने अप, अपने बहुत सारे वीडियोस में आपको बताया ही है कि स्क्रबिंग करते टाइम पे आपको कैसे स्टेप्स को फॉलो करना पड़ता है। टमाटर ऐड करने के बाद इसके पार्टिकल्स भी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो चुके हैं। जितना हो सके उतना आराम आराम से आप अपने फेस पे अच्छे से मसाज करते रहो। टमाटर के फ़ायदे स्किन के लिए इतने ज़्यादा अच्छे होते हैं, इतने ज़्यादा। और नहाने से पहले अगर आप इस scrub का यूज़ कर रहे हैं तो फेस पे, अपने ईयर्स पे और अपने नेक एरिया पे, बैक साइड पे भी आपको ये scrub करना चाहिए, क्योंकि फेस के साथ साथ हमें हमारी नेक एरिया को, ईयर्स को, और टाइम मिले आपको तो अपने हैंड्स पे भी इस scrub को यूज़ करो। आपके हाथों पे जो टैन हो चुका है, डार्कनेस हो चुकी है, वो भी चली जाएगी। इस scrub को कंप्लीट करने के बाद आपको साबुन से अपना चेहरा नहीं धोना, फेस वॉश से चेहरा नहीं धोना है, सिर्फ और सिर्फ नॉर्मल वाटर से अपना चेहरा धोना है। अगर आप फ्रिज का पानी, ठंडा पानी यूज़ करोगे तो और भी बेहतर रिजल्ट आपको मिलेंगे, लेकिन सिर्फ और सिर्फ पानी का ही यूज़ करें और किसी चीज़ का नहीं। जहाँ जहाँ पे आपको वाइट हेड्स और ब्लैक हेड्स की प्रॉब्लम है, डार्कनेस की प्रॉब्लम है, वहाँ पे आप अच्छे से रब करो अपने फेस पे। आपने मेरे scrub के वीडियोस को इतना ज़्यादा पसंद किया है ना कि मैं कितना भी आपका शुक्रिया अदा करूँ कम है। Thank you so much. आपने मेरे स्क्रबिंग के वीडियोस को इतना ज़्यादा पसंद किया है ना कि मैं आपको क्या ही बोलूँ। ये स्टेप्स है एंटी एजिंग के लिए। अगर आपको एंटी एजिंग प्रॉब्लम हो रही है टाइम से पहले तो आप इस तरीके से इस तरीके के स्टेप्स को फॉलो करें। ऐसे मैं बिल्कुल हल्के हाथों से कर रही हूँ, ज़्यादा प्रेशर में नहीं डाल रही हूँ अपने फेस पे, आपको भी नहीं डालना है। मानो या ना मानो, अच्छे खासे एक्सपीरियंस के साथ मैं आपको एक सलाह देती हूँ कि महीने में सिर्फ और सिर्फ एक बार ही scrub करें। अगर हम scrub के साथ साथ टमाटर का कॉम्बिनेशन करके एक बहुत ही बेहतर टोमेटो scrub क्रीम बना के अपने फेस पे अप्लाई करते हैं तो हमारे स्किन की और भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स को हम आसानी से सॉल्व कर सकते हैं बिना आ, कोई भी मार्केट की आ, क्या बोलते हैं बहुत सारी क्रीम्स को यूज़ करे हुए। अगर आपको बहुत ज़्यादा white heads and black heads हैं, दाने दाने बहुत ज़्यादा निकल आते हैं अपने फेस पे, तो आप इस रेमेडी को फिफ्टीन डेज़ में एक बार भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको नहीं होती ब्लैक एंड वाइट हेड्स की प्रॉब्लम, डेड स्किन सेल्स की प्रॉब्लम आपको नहीं होती, आपकी skin any time clean and clear रहती है, तो आप इसको सिर्फ और सिर्फ महीने में एक ही बार यूज़ करें। किसी भी सूरत में ये एक scrub ही कहलाता है। पाँच से दस मिनट कंप्लीट हो चुके हैं। मैं अब सादे पानी से अपना चेहरा धो के आती हूँ। आप भी सादे पानी से अपना चेहरा धोएं, कोई सोप, कोई फेस वॉश, कुछ भी आपको नहीं लगाना अपने चेहरे पे। अगर हो सके तो फ्रिज का ठंडा पानी आप इस्तेमाल करोगे तो और भी ज़बरदस्त रिजल्ट आपको ओपन पोर्स को श्रिंक करने के लिए मिल सकते हैं। मैं अपना चेहरा सिर्फ पानी से धो के आती हूँ। ज़्यादा मसाज मैं अपने नेक एरिया पे नहीं कर पाई क्योंकि यहाँ पे माइक लगा हुआ था, फिर भी मैंने थोड़ा बहुत कोशिश किया नेक पे मसाज करने का। माइक के साथ मैं आ, आ, क्या बोलते हैं रिस्क नहीं ले सकती इसीलिए, लेकिन फेस पे आपको बहुत अच्छे से क्लियरली रिजल्ट नज़र आ रहा होगा। इस वीडियो को देखने के पीछे आपने अपना बहुत ही ज़्यादा कीमती वक्त लगाया है, इसको ज़ाया मत होने जाइए, वेस्ट मत होने दीजिए। अब आपके मन में ये सवाल होगा कि scrub को कंप्लीट करने के बाद हमें हमारे फेस पे क्या लगाना चाहिए। अगर आपके पास जेल बेस वाला मॉइस्चराइज़र है तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपकी स्किन ड्राई है, आपके पास क्रीम बेस वाला मॉइस्चराइज़र है तो आप क्रीम बेस वाला मॉइस्चराइज़र लगा सकते हैं। स्क्रबिंग कंप्लीट होते ही अगर आप ठंडे पानी से अपना चेहरा धोते हो तो बेस्ट रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। उससे अच्छे रिजल्ट्स देखना चाहते हो तो आइस क्यूब से अपने फेस पे मसाज किया करें। इस वीडियो के लिए मैंने बहुत सारी मेहनत की हुई है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, रेमेडी अच्छी लगी हो, मेरे आने से पहले इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना, ताकि वो भी इस वीडियो का पूरा का पूरा फ़ायदा उठा सके। और लड़के और लड़कियां दोनों ही इस रेमेडी को यूज़ कर सकते हैं, इस scrub का यूज़ कर सकते हैं। अभी के लिए दीजिए इजाज़त, मिलती हूँ मैं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए getting to a good lifestyle and change your life. Thank you so much for watching. See you soon, bye bye.